हेलो दोस्तों स्वाग थे आप सभी का मेडियो टू चैनल पर तो जैसा कि हम लोग देख रहे थे एगनू BCA फर्स समस्टर सिलेवस के बारे में तो मैंने BCA का जो फर्स समस्टर है उसका तीन सब्जेक का मैं सिलेवस पहली डाल चुका हूँ जिसमें है BCS 11, BCS 12 और BCS 13 का मैं पहली पूरा सिलेवस डिसकस कर चुका हूँ और आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले FIZ 02 और उसके बाद हम लोग देखने वाले ECO 01 आज इस वीडियो में हम लोग इन दोनों सब्जेक का सिलेवस पूरा देखेंगे ठीक है तो देखिए यहाँ पहे है FIZ 02 Foundation Course in English 2 य यह हम लोग का सब्जेक का नाम ठीक है और यह जो Hilfe 02 है यह हम लोगा subject code ये फिर course code ओके ठीक अम लोगा एप आप से तो पता हिया को क raining चार्यान दिया देना यानि학 50 02 ही सही हम लोग आप हमीशा Yceline Tutaj it तो देखिए इसमें भी as usual block wise है तो हम लोग का इसमें फेजी 02 में फर्स्ट दो तीन और चार block दिया हुआ है ठीक है और यह जो फेजी 02 है ना यह कोई मतलब यह English है जैसे आप लोग अभी अब तक जैसे करते आ रहे थे ने 8 9 10 में 11 में यह जब भी English का exam दिये थे तो यह वही है और इसमें अलग कुछ नहीं है काफी easy subject है आपको ज्यादा मुस्किल नहीं होगा ठीक है तो यहां पर देखिए block 1 इसके अंदर हम लोग के पास 6 unit दिया हुआ है राइटिंग पैराग्राफ यॉनिट 1 यॉनिट 2 है राइटिंग पैराग्राफ 2 दर डेवलेप्मेंट ओ काफी चोटा सा है और इसमें ज्यादा कुछ है नहीं जैसे कि देख रहे है यॉनिट 1 वह यह पैराग्राफ लिखने का है उसके राइटिंग पैराग्राफ 2 में मतलब जो यॉनिट 2 है उसमें बस आपको डेवलेप्मेंट बताएगा कि कैसे पैराग्राफ लिखता है फिर यॉनिट 4 में उसका अपडेटेड वर्जन है उसके बाद पिर नोट टेकिंग है उसके राइटिंग रिपोर्ट्स है इसी तरह से देखिए फिर ब्लॉक 2 आगया उसके बाद है यहां पर अर्गुमेंटेटिव कंपोजिशन यानि की कंपोजिशन का अलग टाइप उसके यॉनिट 2 में उसी का अपडेटेड वर्जन है फिर उसके बाद हैं कि यॉनिट 3 में नोटạ फिर उनिट 5 है राइटिंग समराइज उसका कैसे समराइज करते हैं कोई भी टॉपिक वह या जो दिया रहता है पाराग्राफ उसको वही सब है ठीक है उसके देखें ब्लॉक 3 है इसके अंदर भी 6 यूनिट दिया हुआ है तो यहां पर देखें राइटिंग पाराग्राफ 3 यानि वही पाराग्राफ को और अप्डेटर वर्जन कैसे लिखना होता वही सब उसके देखें नेरेटिव कंपोजिशन उसके यूनिट 3 भी है नेरेटिव कंपोजिशन पार्ट 2 तो वही कंपोजिशन लिखने का तरीका को एक दमच्छेस आपको डिटेल में बताएगा یनि-क वही का फिर यूनिट 4 है राइटिंग रिपोट्स 3 यानि रिपोटिंग इंटर्व्यू यानिकी रिपोट्क है इंतर्वू सबूसरी दिंटर्व्यू से कैसे रिपोट्स लिखना था वह श्यूनिट 5 रायटिंग रिपोट्स पारट 4 उसका कैंह रिपोट만 예쁜 सम्व तो आप उसका कैसे रिपोर्टिंग करना है वो है यॉनिट 6 है राइटिंग समराइज उसका और अपडेटिट वर्जन है आप देख रहे होगा कि यह कुछ है ने बस अपडेटिट कर रहा है और कुछ नहीं उसके पिर यॉनिट 4 यहां पे देखिए यॉनिट 1 है स्वारी ब इसके पिर यॉनिट 4 है नोट टेकिंग उसके फिर राइटिंग रिपोर्ट 5 रिपोर्टिंग एक्स्परिमेंट्स पर कैसे रिपोर्ट करते है उसके बाद है समिंग तो इसी तरह से आपका पूरा यह सिलिबस है इसमें ज्यादा कुछ नहीं है बस एक ही चीजों को आपक अच्छे से डीटेल में बताने के तोड़ पे वह बताया हुआ है और यह फेजी 0-2 जो है बिस यह में इसका 50 marks का पेपर होता है तो ज्यादा हाड नहीं होता है एकदम सिंपल अराम से कर सकते हो तो यह था हम लोगा फेजी 0-2 का अब देखिए आप लोगा सवाल होगा कि इसको पढ़े कहां से मतब जो भी है इसको पढ़ना तो ना कहीं से तो देखिए मैंने मैं इस चैनल पर प्रॉपर पढ़ाए करवाता हूं चीक है मेरे इस चैनल पर काहम है previous year solve करवाना तो मैंने एफेजी 0-2 का भी previous year solve करवा दिया एकदम अच्छे से दो पेपर को एकदम तो वह सब आपको लेटर कैसे लिखना होता है सभी चीज है तो आप यह वीडियो देख सकते हो चैनल पर आपको यहीं पर मिल जाएगा और यह चैनल आपके काम का अभी भी है और एक साल बात भी होगा और छे मैने बात भी होगा और दो साल बात भी होगा तो इसलिए अग रिपिटेट कोश्चन दिख जाएंगे आपको सभी टॉपिक पता चल दाएगा आप प्रिविएस तीन साल को अच्छे से कर लोगे तो आप एक तरह से सिलिबस को भी कंप्रेट कर लोगे तो प्रिविएस से करना बेस्ट होता है और मैं वही करवाता हूँ ठीक है आप देख बिजनेस और बिजनेस और नाम से इस पता चल रहा है हम लोगों को बिजनेस और बिजनेस के बारे में हम लोगों को आइडिया दे रहा है कि कैसे होता है बिजनेस तो ब्लॉक वन में है वही बिजिक कॉंसेप्ट इसके अंदर देखे हम लोगा चार यूनित दिया हुआ है unit 1 nature & scope of business unit 2 form of business organization तो पहले unit में बता एक कि business होता कि निचर क्या होता है उसका निचर क्या होता है उसको इसको क्या है दूसरा में की business organization का forms कि तरक होते है unit 3 में उसनी का updated वर्शन है फिर unit 4 में बता है business promotion कैसे होता है वो सब है ना उसके अधा है block 2 financing of business तो इसके अंदर तीन यूनिट दिया हुआ है सिर्फ यह है method of raising finance फिर यूनिट टू है long term financing and underwriting उसके यूनिट 3 है stock exchange ठीक है तो यहीं सब finance के बारे में होता है कि कैसे finance को हम लोग raise कर सकते है long term financing क्या होता है stock exchange में क्या होता है वह हुआ ठीक है उसके देखे block 3 यह है marketing इसके अंदर हम लोगा पांच यूनिट लिए हुआ है advertising advertising media home trade and channels of distribution होल सेलर और डिटेलर procedure of import and export ठीक है तो वही है marketing के बारे में जैसे कोई business करते है तो उसका marketing होता है तो कैसे advertising क्या जाता है advertising media क्या होता है home trade क्या होता है channel of distribution क्या होता है wholesaler कौन होता है retailer कौन होता है procedure क्या होता है import और export करने का है वही साव है marketing उसके ब्लॉक फोर है business services इसके अंदर तीन यूनिट दिया हुआ है पहला है banking उसके बीजनेस रिस्क एंड इंस्यॉरेंश उसके बाद है transport एंड वह घुरहाऊसिंग तो business services यानि कि बैंकिंग क्या होता है business रिस्क क्या होता है insurance क्या होता है transport क्या होता है वह होता है वह सबके बारे मता होए उसके बाद है unit 5 government and business इसके अंदर भी पेखला है गुट्यूवेजियश कफर्वागुनेजेशिफbykonale do उतकि में इस सब भी होता है कि गवर्मेंट का बिजनेश में ऊती पर यहांनि की कोई और सिंप किसा कि तरह को हता है उसकर पॉबलीक यूटिलिस्स क्या होते तो यह सब यह है अब देखिए यह सब तो मैं आपको ब्लोग बता दिया हो तो आप लोग का यह चारीट बूक या तो आप लोग को जो इगनु की तरफ से आया है तो मैं उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूं आप डारिक्ट चाहिए और बुक डाउनलोड कीज़े और पढ़ना शुरू कर दीज़े ठीक है और आप उसके बाद प्रिवियस सेर को भी कर रही है अगर आप इस्टार्टिंग से प्रिवियस सेर को करते हो तो भी अच्छी बात है अगर आप बुक नहीं भी खोल रहे हो तो भी चलेगा ठीक है मैं तो यह बोलता अगर बुक आप नहीं भी खोले हो न तो भी आपका पढ़ा अराम से चल सकता है तो अगर आप book download करना है तो कर लीजे और उसके बाद previous share को जरूर देखें मैंने eco01 जो है इसका भी previous share solve करवा दिया है यह भी कोई ज्यादा यह नहीं है कि बहुत सारा इसमें रहेगा सिंपल ही अराम से कर सकते हैं जो आपके आसपास होता है वह ही है तो इससे आप इसमें आपको ज्यादा यह नहीं लगेगा यह भी आपका फिप्टी मॉक्स का ही पेपर होता है और मैं इसका भी previous share करवा चुका हूँ मैं link में description में link दे दूँगा इनका और अगर हम महां subject join का है अगर आप वीडियो नहीं देखे हो तो मैं उन सब का भी वीडियो बना दिया हूँ मैं उन सब का भी वीडियो के description में दे दूँगा तिक है और हां आप सोच रहोगे कि description में अंडबंड भी मैं सभी अपना जितना भी content है सब का link दे दूँगा ऐसा कुछ नहीं है तो मैं आपको नीट क्लीन सिर्फ दे दूँगा जो आपके काम का है ठीक है एक्स्टा कुछ भी नहीं दोगा इसलिए आप अलाम से description को लिए और उसमें जितने भी links होंगे सभी आप previous test solve करवाता हूँ मैने Колopher's का सभी सμिस्ट करवा ही दिया सभी subject का second का भी करवा चुका हो थर्ड का भी करवा चुका हो आने वाले वक्त में मैं आगे सभी का भी करवा दूँगा तो यह चैनल अब सब्सक्राइब करके रख लीजए अभी भी काम का है छे मैने बाद भी